पहले पीके नीतीश, अब शाह पासवान। bihar का सियासी मौसम हुआ आशिकाना। Mission 2024 से पहले मिलने लगे बिछड़े साथी। क्या bihar के दिग्गज तय करेंगे देश का अगला पीएम? नीतीश पीके की एक साथ आने की खबर के बाद bihar की सियासत में उठी हलचल अभी शांत भी नहीं हुई थी कि इस बीच एक और बड़ी खबर सामने आ रही है। खबर यह है कि लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के मुखिया चिराग पासवान ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की है। देश की राजनीति में bihar हमेशा से अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते रहा है, या यूं कहिए तो bihar हमेशा से देश की राजनीति की दशा दिशा तय करता रहा है। चार दशक बाद फिर bihar इतिहास दोहराने की ओर बढ़ रहा है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के गठबंधन बदलने के बाद प्रदेश ही नहीं बल्कि देश की सियासी हलचल भी तेज हो गई है। दरअसल Mission 2024 को लेकर सत्ता पक्ष और विपक्ष की ओर से जोर शोर से तैयारियां की जा रही है। इस बीच बिछड़े साथियों को जोड़ने की पहल भी तेज है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ 1977 की तरह संपूर्ण विपक्ष को एक करने के लिए जयप्रकाश नारायण के अनुयायियों के बीच गोलबंदी तेज हो गई है। इसी क्रम में पवन वर्मा का पहले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और फिर प्रशांत किशोर से मुलाकात के बाद bihar की सियासत तेज हो गई। अभी सियासी ज्वाला शांत भी नहीं हुआ था कि एक और बड़ी खबर सामने आ गई। दरअसल लोजपा रामविलास के मुखिया चिराग पासवान ने सूरत में एक कार्यक्रम के दौरान केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की है। दरअसल पूरा मामला यह है कि लोजपा रामविलास के नेता चिराग पासवान बुधवार को हिंदी दिवस समारोह में शामिल होने के लिए सूरत गए थे। इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि भाजपा के पूर्व अध्यक्ष और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह थे। आपको बता दें कि चिराग भी राजभाषा पर संसदीय समिति के सदस्य हैं। ऐसे में वो समिति के सदस्य के रूप में वहां उपस्थित थे। सूत्रों की माने तो बीजेपी की इशारे पर ही चिराग को इस कार्यक्रम में बुलाया गया था। छुप छुप कर मिलना और मिलन को इत्तेफाक बताकर मुद्दे को टाल देना यह बीजेपी का पुराना ट्रिक रहा है। bihar में NDA टूटने के बाद बीजेपी की नज़र चिराग पासवान पर है। भाजपा निश्चित रूप से जानती है कि पशुपति पारस के नेतृत्व वाला एलजेपी भले ही गठबंधन में है, लेकिन bihar में मतदाता अभी भी चिराग पासवान के साथ हैं। bihar में 6% पासवान मतदाता है जिन्होंने पिछले चुनाव में बड़े पैमाने पर एलजेपी को अपना समर्थन दिया था।
बीजेपी 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले महागठबंधन के साथ मुकाबला करने के लिए दलित मतदाताओं के खास हिस्से को अपने पास रखना चाहती है। यही कारण है कि वो चिराग को खोना नहीं चाहती है। सांप भी मर जाए और लाठी भी न टूटे, इसी के जुगाड़ में बीजेपी लग गई है। अर्थात बीजेपी NDA के भीतर चिराग पासवान और पारस दोनों को ही साथ बनाए रखने का फॉर्मूला ढूंढ रही है, क्योंकि चिराग पासवान का साफ तौर पर कहना है कि जिस गठबंधन में चाचा यानी कि पशुपति पारस रहेंगे वहां मेरा जाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। हालांकि बीजेपी चाचा भतीजा को एक साथ लाने के लिए तमाम कोशिशें कर रही हैं। हालांकि अब यह देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि शाह और चिराग के बीच हुई मुलाकात का असल मायने में क्या होता है। क्या दोनों दिग्गजों का मिलन एकमात्र इत्तेफाक था या पहले से सब कुछ तय था? क्या चाचा के रहते NDA में चिराग शामिल होंगे? ये देखने वाली बात होगी। Bihar InShots के लिए राजकमल की रिपोर्ट। ये रिपोर्ट आपको कैसी लगी आप कमेंट करके बता सकते हैं। अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को भी लाइक करें और अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर लें। धन्यवाद।